नमस्कार दोस्तों, physics and animation in Hindi के पहली वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि permanent magnet moving coil galvanometer क्या होता है और कैसे कार्य करता है। Galvanometer क्या है? Galvanometer एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस अर्थात विद्युत यांत्रिकी उपकरण है जिसका उपयोग इलेक्ट्रिक Current का पता लगाने और मापने के लिए किया जाता है। यह एक संवेदनशील इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस अर्थात विद्युत चुंबकीय उपकरण है जो कम से कम Current, यहाँ तक कि कुछ माइक्रो एम्पियर की कम Current को भी माप सकता है। Galvanometer एक कांस्टेंट Magnetic Field में एक कॉइल के माध्यम से बहने वाले इलेक्ट्रिक Current की प्रतिक्रिया में रोटरी डिफ्लेक्शन उत्पन्न करता है और एक एक्चुएटर के रूप में काम करता है। तो चलिए अब बात करते हैं permanent magnet moving coil galvanometer की कंस्ट्रक्शन और वर्किंग के बारे में। Permanent magnet moving coil galvanometer में दो कॉनकेव परमानेंट मैग्नेट होते हैं और जैसा कि हम जानते हैं, Magnetic Field की डायरेक्शन मैग्नेटिक नॉर्थ पोल से साउथ पोल की ओर होती है। इन दोनों कॉनकेव मैग्नेट्स के बीच में कॉपर की तार को एक आयताकार एल्यूमिनियम के फ्रेम पर लपेटा गया होता है। यह आयताकार एल्यूमिनियम फ्रेम और कॉइल एक फिक्स एक्सिस पर घूमने के लिए स्वतंत्र होते हैं। इस पूरी व्यवस्था में बाल के समान दो फॉस्फर ब्रॉन्ज के स्प्रिंग होते हैं। पहला स्प्रिंग कॉइल के ऊपरी छोर से जुड़ा होता है और दूसरा स्प्रिंग कॉइल के निचले छोर से जुड़ा होता है। इन दोनों स्प्रिंग्स को दोनों सिरों से स्क्रू की मदद से फिक्स किया जाता है। एक सिलेंड्रिकल सॉफ्ट आयरन कोर को सिमेट्रिकली कॉइल के अंदर रखा जाता है, जो कि Magnetic Field को Radial बनाने अथवा Magnetic Field की स्ट्रेंथ को बढ़ाने में मददगार होता है। Magnetic Field को Radial रखने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारण है, जिसके बारे में हम वीडियो के अंत में Galvanometer की वर्किंग के दौरान बात करेंगे। इसके अलावा कॉइल में एंगुलर डिफ्लेक्शन को मापने के लिए कॉइल पर पॉइंटर लगाया जाता है। आखिर में कॉइल के दो सिरों को दो तारों के माध्यम से Galvanometer के बाहरी टर्मिनल्स के साथ जोड़ दिया जाता है, जिनकी मदद से हम कॉइल में Current का फ्लो करा सकेंगे।
तो चलिए अब जानते हैं permanent magnet moving coil galvanometer किस वर्किंग प्रिंसिपल पर काम करता है। Permanent magnet moving coil galvanometer इस प्रिंसिपल पर काम करता है कि Magnetic Field में रखे गए कॉइल में यदि Current फ्लो करवाया जाए तो वह कॉइल एक टॉर्क का अनुभव करती है। तो आइए अब Galvanometer की वर्किंग को विस्तार में समझते हैं। जैसे ही Current को कॉइल से फ्लो कराया जाता है, वैसे ही कॉइल के लेफ्ट आर्म में Current ए से बी की ओर फ्लो होने लगती है और कॉइल के राइट आर्म में सी से डी की ओर फ्लो होने लगती है। जैसा कि हम Animation में देख सकते हैं कि आर्म ए बी में Current की डायरेक्शन ऊपर की ओर है और आर्म सी डी में Current की डायरेक्शन नीचे की ओर है, जबकि Magnetic Field की डायरेक्शन दोनों आर्म्स ए बी और सी डी के लिए मैग्नेटिक नॉर्थ पोल से साउथ पोल की ओर रहेगी। इसीलिए फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल के अनुसार दो इक्वल फोर्सेस ऑपोजिट डायरेक्शन में लगना शुरू कर देते हैं, अर्थात कपल या टॉर्क कॉइल पर काम करना शुरू कर देता है और कॉइल को घुमाने लगता है। कॉइल का यह घूमना पॉइंटर के एंगुलर डिफ्लेक्शन का कारण बनता है। इसी दौरान स्प्रिंग एक्शन में आती है और किसी भी अतिरिक्त अनावश्यक डिफ्लेक्शन या पॉइंटर को नुकसान से बचाने के लिए काउंटर टॉर्क बनाती है और इस प्रकार स्प्रिंग हमेशा Galvanometer के उचित कामकाज को सुनिश्चित करती है। पॉइंटर के एंगुलर डिफ्लेक्शन को माइक्रो एम्पियर में परिवर्तित करने के लिए संबंधित कैलिब्रेटेड स्केल प्रदान किया जाता है। तो चलिए अब समझने का प्रयास करें कि इस Radial Magnetic Field की आवश्यकता क्यों है। हमने Radial Magnetic Field प्रदान करने के लिए कॉन्केव आकार के मैग्नेट्स का उपयोग किया है, लेकिन क्यों? चलिए इसे विस्तार में समझते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि टॉर्क का समीकरण N I A B sine theta है, जहां एन कॉइल के घुमावों की संख्या, आई Current और theta magnetic field vector B और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल है। एरिया वेक्टर ए हमेशा आयताकार कॉइल के प्लेन से परपेंडिकुलर होता है और यह भी बिल्कुल स्पष्ट है कि साइन थीटा का मान 90 डिग्री के एंगल के लिए हमेशा एक होगा। आइए टॉप व्यू से इसे बेहतर तरीके से समझने का प्रयास करते हैं। अब हम देख सकते हैं कि Radial Magnetic Field के कारण कॉइल की हर एक पोजीशन के लिए Magnetic Field वेक्टर और एरिया वेक्टर के बीच बनने वाला एंगल थीटा 90 डिग्री के बराबर रहेगा। इस प्रकार Radial Magnetic Field कॉइल के रोटेशन के बावजूद कांस्टेंट टॉर्क प्रदान करता है और डिफ्लेक्शन को Current के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बनाता है।
क्योंकि एन ए और बी पहले से ही कांस्टेंट थे और अब थीटा भी कांस्टेंट हो गया है, जिस कारण अब Current ही एकमात्र वेरिएबल है, जो मापने के उद्देश्य के लिए डिवाइस को कैलिब्रेट करना आसान बनाता है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और Physics and Animation Hindi को सब्सक्राइब करना ना भूलें।